फिजिकल ट्रांस फॉर्मेशन से गुजर रहें आमिर खान तिर्क्यों आधी रात मा के घर जाकर खाते हैं कबाब बलेवोड एक्टर आमिर खान इन दिनों अपनी आने वाली फिल्म लाल सिंग चड़्धा में व्यस्त हैं आमिर इस वक्त अपनी इस फिल्म की तैयारियों में जोटे हुए है आमिर खान अपनी फिल्मों की शूटिंग समेत सभी अन्य चीजों का पूरा ख्याल रखते हैं अपनी फिल्मों के साथ वेह अपनी बॉडी का लुक भी रोल के हिसाब से ढालते हैं इस फिल्म में आमिर अपने से कम उमर के शक्स का किरदार निभाते हुए नज़र आएंगे रिपोर्ट्स के मुताबिक फिल्म के किर्दार में ढळलने के लिए आमिर 20 किलो वजन कम करने के लिए आमिर खास वेजिटेबल डाइट फॉलो करने के बावजूब भी आमिर देर रात अपनी मौमझीनत के घर जाकर कबाब खाते हैं आमिर खान के करीबी सूत्रों ने बताया कि आमिर खान स्पेशल प्रोटीन हेवी डाइट फॉलो कर रहे हैं आमिर की डाइट में सिर्फ स्टीम्ड और बेग्ज सबजियां, टोफू और मल्टी ग्रेन रोटियां ही शामिल हैं Special diet follow करते करते आमिर खान को अपने favorite food की काफी craving होती है इसलिए पिछले कुछ हद्थों से आमिर खान आधी रात को अपनी मॉम के घर जाकर उनके हाथों के बने कबाब खाते हैं लेकिन आमिर खान की diet को ध्यान में रकर उनकी मॉम ने अब diet friendly vegetables कबाब बनाने शुरू कर दिये हैं आमिर खान को जब भी खाने की craving होती है तो वो अपनी मॉम के घर जाकर कबाब खाते हैं वरक प्रंट की बात करें तो फिल्म लाल सिन चड़डा में आमिर खान के साथ करीना कपूर भी नज़र आने वाली है इस से पहले दोनों सितारे फिल्म तीन इडियर्ट्स और तलाश में एक साथ नज़र आ चुके हैं इस फिल्म को अद्वैत चंदन डारेक कर रहे हैं